Hello friends, welcome to my channel Tasty Treasure.
आज हम बनाएंगे sonth powder यानी कि ginger powder. इसे आप बहुत ही आसानी के साथ घर पर ही तैयार कर सकते हैं और ये बाजार से मिलने वाले sonth powder से बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है।
तो चलिए झटपट से शुरू करते हैं इसे बनाना। और वीडियो आपको पसंद आए इसे Like करें, Share करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
sonth powder बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो अदरक ली है। अदरक को मैंने आधा घंटे तक पानी में भिगो के रख दिया था और उसके बाद मैंने इसे रगड़ रगड़ कर साफ कर लिया था, जिससे कि अदरक के ऊपर जो भी मिट्टी वगैरह थी वो निकल जाए। और उसके बाद मैंने इसे किचन टॉवल पर फैलाकर अच्छी तरह से सुखा लिया है। और अब हम इसका जो छिलका है वो रिमूव करेंगे। इसके लिए हम एक चाकू लेंगे और इसके ऊपर से पतला पतला छिलका इस तरह से हमें उतारना है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें ध्यान रखना है कि हमें इसका बहुत मोटा छिलका नहीं उतारना है, हम बहुत ही पतला पतला छिलका अदरक का उतारेंगे। आपको जितना sonth powder बनाना हो उसके हिसाब से आप अदरक ले सकते हैं। फ्रेंड्स आप ये sonth powder साल भर तक स्टोर कर सकते हैं, तो आपके घर में साल भर में जितना sonth powder यूज होता हो उसके हिसाब से आप अदरक की क्वांटिटी ले सकते हैं। और फ्रेंड्स ये जो अदरक के जॉइंट्स हैं इन्हें हमें बहुत ही अच्छे से साफ करना है, क्योंकि जॉइंट्स में ही ज़्यादातर मिट्टी स्टोर हो जाती है। और ये देखिए यहाँ पर मैंने अदरक के एक पीस के ऊपर से छिलका उतार लिया है और इसी तरह से हम सारी अदरक को छील लेंगे। और ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे अदरक के ऊपर से छिलका अलग कर दिया है। और हमने जो अदरक के ऊपर से छिलके उतारे हैं इन्हें आप फेंकिएगा मत, इन्हें आप चाय में डालकर यूज कर सकते हैं। और अब हम अदरक को ग्रेट कर लेंगे। इसके लिए मैंने एक ग्रेटर लिया है और इस तरह से अदरक को हमें ग्रेट करना है। अगर कोई अदरक कटी फटी हो या खराब हो तो उसे आप निकाल दें। यहाँ पर हमें बिल्कुल साफ और अच्छी अदरक ही पाउडर बनाने के लिए यूज करनी है। और ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे अदरक को ग्रेट कर लिया है। और अब हमें क्या करना है, हम एक जाली लेंगे, जो हमने अदरक ग्रेट किया है उसे इस जाली में ट्रांसफर कर देंगे और इसे हम जाली के चारों तरफ इस तरह से फैला देंगे। और इस अदरक को हम दो से तीन दिन तक धूप में रखेंगे, जिससे कि ये अच्छी तरह से सूख जाए। जाली में सुखाने से इसमें नीचे से भी हवा लगती रहती है और अदरक बहुत ही जल्दी से सूख जाता है। तो अब और ये देखिए अदरक को मैंने यहाँ पर तीन दिन तक धूप में सुखा लिया है और अब ये बहुत अच्छे से सूख गई है। और अब हम इसे पीस लेंगे। इसके लिए मैंने एक मिक्सर जार लिया है और अब हम सूखा हुआ अदरक जार में डाल देंगे और अब हम इसे पीस लेंगे और इसका एक फाइन पाउडर तैयार करेंगे।
और ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसको एकदम बारीक पीस लिया है और इसका एक फाइन पाउडर तैयार कर लिया है। और अब हम एक छलनी की हेल्प से इसे छान लेंगे, जिससे कि इसमें जो भी रेशे वगैरह हों वो निकल जाएं। और ये जो ऊपर अदरक के रेशे बचे हुए हैं, इन्हें भी आप एक साइड में रख लें और चाय बनाने में आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ पर हमने sonth powder को छान लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया पाउडर हमारा तैयार हुआ है और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसे स्टोर करने के लिए आप इस तरह का कोई भी कांच का कंटेनर ले सकते हैं या फिर आप एयर टाइट प्लास्टिक का बॉक्स भी इसके लिए ले सकते हैं। लेकिन जो भी आप जार या बॉक्स लें वो बिल्कुल साफ और सूखा हुआ होना चाहिए। और इस तरह से आप इसे एक कंटेनर में भरकर रख दें और साल भर तक आप ये sonth powder यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से आप भी ये ginger powder बहुत ही आसानी के साथ अपने घर पर ही तैयार कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो Like करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करें।